Hey friends, welcome back to my channel. It's me Praakshi और आप देख रहे हैं Praakshi वर सेटाइल चानल Friends, आपको मेरा सेटप कुछ अलग लग रहा हुआ, कुछ डिफरेंट लग रहा हुगा जी हाँ, जिसे कि आपको पता है कि हम लोग नए घर में शिफ्ट हो गए हैं और इस घर को बनाने में बहुत जादा महनत लग गई है So मैं चाहती हूँ कि मैं अपना experience आप लोगों के साथ शेयर करूँ So मैं आज सेक सीरीज स्टार्ट कर रही हूँ जिसमें मैं आपको interior related कुछ टिप्स दूँगी जो कि हम लोगों ने यूज की है And I'm not an expert सिर्फ मैं आपके साथ अपना experience शेयर करूँगी जो कि आप अपने घर को बनाने के लिए या फिर अपने घर को रेनुवेट करने के लिए आप यूज कर सकते हैं तो जो भी चीजें यूज होती है गर को बनाने के लिए वो मैं अपनी अपकमिंग वीडियो में आपके साथ शेयर करूँगी So friends, बाते बहुत जादा हो गई है तो आज का topic में आपको बता जीती हूँ आज का topic है वो है most necessary product जो कि किचन में यूज होता है चिमनी आज कल बहुत जरूरी बन गई है किचन के लिए So उसके बारे में मैं आपको बताने वाली हूँ कि चिमनी कितने टाइप्स की होती है कौन से फिल्टर्स यूज किये जाते हैं कौन सी चिमनी बेस्ट होती है और आप अपने अकॉर्डिंग कौन सी चिमनी सेलेक कर सकते हैं यह सारे topic मैं आज की वीडियो में कवर करने वाली हूँ So without any delay let's get started Friends first thing मैं मैं आते है कि चिमनी होती क्या है तो जब भी आप cooking करते हैं और जो cooking के साथ साथ जो भी spices, oil और जो smoke निकलता है तो चिमनी उसको सत्करके जो भी उसमेंसे जो air रहती है जो भी oil smoke यह सब रहता है उसको भाहर कर फेगती है आपके घर से भाहर फेगती है तो आप सोच रहोंगी कि आप exhaust fan भी लगा सकते हैं जी आप exhaust fan लगा सकते हैं पर exhaust fan अतना successfully काम नहीं करता जिता की चिमनी काम करती है क्योंकि exhaust fan जो होता है काफी height पे लगाया जाता है तो जब smoke ज़ादा होता है तब ही वो smoke को fake देता है पर oil जो होता है वो आपके डबो और kitchen की वाल पे चिपक जाता है पर चिमनी जो होती है वो जो भी hob होता है जो भी gas होती है उसके ऊपर लगाए जाती है जैसे ही smoke निकलता है वो जैसे जो भी oil और spices निकलते है उसको सख करेगी और आपके घर से बहार फेक देगी फ्रेंड सब बात आते है की चिमनी किते टाइपस के रहे होती है मैंने दो टाइप की चिमनी सुनी है एक तो ड़क्त होती है वीड़क्त और दूसरी जो ह क्या होती है उसमें क्या होता है चिमनी के साथ एक अटेच अलुमिनियम पाइप रहता है और एक जो सीरा रहेगा अलुमिनियम पाइप का वो चिमनी पे अटेच रहेगा और जो दूसरा सीरा रहेगा पाइप का अपके घर के बहार जाएगा तो इट मेंस जब भी आप कु जो एंवार्मेंट है एकदम हाईजीनिक रहेगा कोई भी ऑईल अगेरा ग्रीसी चीज जो है आपके डबबे और वाल पर नहीं चिपकेगी जो नेक्स टाइप है चिमनी का वो है डग्लेस डग्लेस में क्या होता है अलुमिनियम पाइप नहीं रहता है तो आप सोच रहोंगे कि जो दूहा है जो तेल है वो कहां जाता है तो डग्लेस में क्या होता है उसमें कार्बन फिल्टर लगा रहता है तो जो भी आप कुकिंग तो जो भी ओईल रहेगा, एर स्मोक वगर रहेगा, तो वो सब को कार्बन फिल्टर एब्जॉब कर लेता है, और जो एर निकलती है, उसको प्यूरिफाइ करके आपकी ही किचन में रिसर्कूलेट कर देता है, बनाब जो एर रहेगी, वो प्यूरिफाइड एर रहेगी, उसम है, बिसिकली दो तरिके के फिल्टर होता है, फिलज होता है, मैस फिल्टर, और डूसरा बैफिल फिल्टर, थि disponible filter में थेखिकलीogen, फिल्टर में क्या रहता है, इक जाली टाइप रहती है, पनेट रहती है, तो जो भी ऐल फ्यूज उसमाभ चैने पर फजल्जनी बेफिल फिल्टर होता है, इसको इसको काई इस्टेटर का अच्छे से बनाया गया है। वह स्टेइनलेस तीन स्टील का रहता है। और इस्टेप से उसमें लाइनिंग लगी रहते हैं। तो इसकी क्लीनिग आपको ज़दा करने की जरूरत नहीं रहती है Indian kitchen according to Baffle Filter , , अगर अब कलीन कर पा रहे तो आप मेंस फिल्टर की तरफ जाये, अगर अगर आपके पास जादा रिख्यादा प्लिटर की तरफ जा सकते हैं. Friends, बात आती है क्लीनिंग की, तो पहले डक्ट की जाते हैं . डक्ट, वी डक्ट में वी आपको दो तीन आप्शन मिल जाते हैं चिमनिंग के ऑटो एक चिमनिंग रहते हैं और उटो ख्लीन में प्रेस करेंगे जो भी जमा हुआ तेल और जमी वी चीजे हैं तो फो चिमनी को क्या करेंगा है अब लिए जमा करेगा और ब्लेवा चुछ फ अब बात करते हैं डग्ट लेस में आपको अटो क्लीन अप्शन नहीं मिलता है आपको क्या अगरना बड़ता है जो भी कार्बन यूज होता है आपको कार्बन को चेंज करना पड़ेगा ओवर था ताइम पिरियाड फ्रेंड अब बात आती है कि कौन सी चिमनी सबसे अच्छ कर सकते हैं डग्ट लेस विद बैफल अच्छी रहती है इंडियन किचन के अकॉर्डिंग अब बात करते है कि चिमनी कहा लगानी चाहिए कितने साइस की रहनी चाहिए चिमनी जो है जो भी आपका स्टॉफ का साइज है या तो साइस की रहनी चाहिए उससे थोड़ी स्टिय्कितरsteps के सप्से मिल जाएगी उससे अपको फंक्ष्णलिटी उसमें इंउम्ेरिज और मिल जाती है मिल बैफल फिल्टर मिलती हैdamn और चिमनी का जो प्राइस होता है वह संक्षन पावर पे भी डे vä anlam vein Remmel dando करता है संग्षन पावर क्या रहता है कि आपकी चिमनी कितन कितना दुआ सक कर सकती है कितना ओयल सक कर सकती है तो इसके पावर कैलकुलेट होती है तो उसके अकॉर्डिंग भी चिमनी का जो है वो प्राइज मिलता है बेसिकली 10-15,000 के बीच में अच्छी किचन में जो मॉडुलर किचन में चिमनी यूज होती है वो आपको मिल जाएगी फ्रेंट्स मुझे लगता है कि मैंने जो भी नेसेसरी डिटेल्स है एक चिमनी के बारे में वो सब कवर कर ली है अगर आप चाहते हो कि मैं किसी चिमनी का डेमो दूँ तो आप मुझे जरूर बता सकते हैं कमेंट सेक्शन में तो मैं आपको डेमो भी दे दूँगी और आप दूसरों के साथ भी शेयर कर सकते हैं और में यह चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलेगा मिलते हैं नेक्स अमेजिंग वीडियो में बबाई टेक्षा